अगे खबरारी गया से जहां बाबा साहब भीमरा अंबेटकर की सत्सथवा परिनिर्वार दिवस पर बाबा साहब के प्रतिमा पर माल्यारपण कर मनाया किया आज जग जीवन राम छात्रावास में रहने वाले छात्रों ने सोभायात्रा निकाली और फिर अमबेटकर जी की प्रतिमा के पास जाकर माल्यारपण किया उक्तव सर्ग मकुदुमपुर विधायक सतीज दास ने कहा कि अब महादलितों को अपनी लड़ाई सोयम लड़ना होगा जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्तेदारी के सिध्धान पर ही देश में आरक्षण देने की जरूरत है सम्विधान निर्माता बाबा साहिब ने ही हम गरीवों को सम्विधान में आरक्षण का प्रापधान किया था लेकिन कुछ दलों के द्वारा आज आरक्षण को समाप्त करने का काम किया जा रहा है लेकिन हम लोग ऐसा नहीं होने देंगे वही समास सेवी उपेन पासवान ने कहा कि आज बावा साहिब के आदर्सों पर चल कर ही देश महान बन सकता है उक्त मौके पर कई गड़माने लोग वस्थित रहें बावा साहिब के बनाए हुए सरिधान जो आज खत्रे के घंटी है तो हमारे सभी रान्यतिक नेतागन लोग इस बात को आठो समझ रहें और संदेश भी दे रहें देखनी की समस्या का समझान क्या हैं परेंबल में पहला लाइन लिखा हुआ है हमारे सभी देश का नाम नाम ना कि कोई अनाधर नाम है इसे ऐसाथ थे में वानी की बिराम थे तैटेका है गया के भावी मेयर परतिया से पुरी किसी है इस फ्लक्ष पे हम लोग गया के अम्बितकर पार्क में मौजुद हुए हैं सभी लोग आए हुए हैं छातरों लोग सभी को मैं अभी वादन करता हूँ और बावा साथ के बीचारों को जानने की जरुवत है बावा साहब दुष्प भूती समिधान के माता भारत नत्मे बौदी सत्मे डॉक्तर जी आर अम्बेटकर सरस्त्वी पून्ति थी जिसको हम सब लोग महापन्यमान दिवस के लुप में मनाते हैं आज पुरी दुनिया में धुम धाम से मनाई जाने और आज गया में पूले परियार के विचा धाना मिश्वास रखने वाले च्छात नौजवान या तो बावु जीवा चात्रवास या अम्बेटकर च्छात्रवास के तमाम च्यात्रवासी और पास पास के तमाम लोग प्रुःत फेरी के माध्यम से आजमेटकर पार्क पहुचे हैं जहां पर बावा सहाब पर अपना पुस पर फित कर ये संकल्प दोहराएंगे कि जो समिधान को कमजोड करने की कोशिस हो रहा है जो समिधानिक संस्थानों को खत्म करने की साजिस की जा रही है आज उसको संघर्ष के रास समिधानिक संस्थानों को बचाने के लिए हम सब वहुघी समाज के लोग सणड़क पूतर करके और जो बाल सहाब का जो शपना था गुव ऐसा भारत जहां भेद हो मुक्त भारत हो एक ऐसा भारत जहां पर जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी वाला भारत बने उसको बनाने के लिए हम सब लोग संघस के रास्ते पर आगे बढ़ें